अब हम करेंगे सात तारीख की SHIFT 2 के maths के क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन है cos 45 and sine 15, इसकी वैल्यू बतानी है। कॉस 45 की वैल्यू होती है one by root two, sine fifteen की वैल्यू होती है under root three minus one two by root two. इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा under root three minus one नीचे फोर। तो फर्स्ट का आंसर आ गया option number two, under root three minus one by four. Sine fifteen की वैल्यू याद कर लो, वैसे वैसे निकालेंगे कैसे, साइन फोर्टी फाइव माइनस थर्टी तो हो जाएगा sine A cos B minus cos A sine B, इससे निकल जाएगी ये वाली वैल्यू। अगला क्वेश्चन है weight of twelve person increase by three point five K G when a new person comes in place of one of them weighing fifty eight. बारह लोगों पे साढ़े तीन किलो बढ़ गया, यानी बारह तिया छत बारह इंटू साढ़े तीन कितना बढ़ गया टोटल वेट, बारह तिया छत्तीस और छः बयालीस, फोर्टी टू के जी, यानी बयालीस किलो बढ़ गया। और बयालीस जो किलो एक्स्ट्रा था एवरेज से वो बारह में डिवाइड हो गया, यानी अट्ठावन प्लस बयालीस, सौ किलो का वेट था उस आदमी का, सौ में से अट्ठावन तो एवरेज की बराबर आ गया, बाकी बयालीस बारह लोगों में साढ़े तीन साढ़े तीन बट गया, तो अट्ठावन प्लस बयालीस सौ के जी। तो सेकंड क्वेश्चन का आ गया option number two, hundred K G. The circumference of the two circles is तीन सौ आठ और फोर फोर्टी, तो what is the difference between the radii, difference कितना हो जाएगा चार सौ चालीस माइनस तीन सौ आठ बराबर two pi R minus R. ये कितना हो गया, ये कितना आ जाएगा एक सौ बत्तीस, two into twenty two by seven R minus R, ये बाईस, ये छः बार, ये तीन बार, आर माइनस आर हो जाएगा इक्कीस, यानी डिफरेंस ऑफ रेडियस ट्वेंटी वन हो गया। तो थर्ड क्वेश्चन का आ गया ऑप्शन नंबर थ्री ट्वेंटी वन। अगला क्वेश्चन है two concentric circles are drawn with radius बीस और सोलह, ये वाली सोलह है, ये वाली बीस और ये वाली बीस, ऐसे बना है। तो ये वाली लेंथ पूछिए, ये वाली, तो ये बीस है, ये सोलह हो गई, तो चार सौ माइनस दो सौ छप्पन, ये वाली लेंथ कितनी आ गई पाइथागोरस से वन फोर्टी फोर, यानी कि ये बारह आ गई, तो बारह यहाँ और बारह यहाँ, चौबीस सेंटीमीटर है वो कॉर्ड जो टेंजेंट होगी स्मॉलर सर्कल पे। तो फोर्थ का आंसर आ गया option number one, twenty four centimetre.
अगला क्वेश्चन है पार्टनरशिप का, और नहीं वर्क एंड टाइम का है। विजय को लगते हैं बारह वीक, प्रवीण को लगते हैं आठ वीक, तो बारह अंटे छीन में ये आठ और ये बारह, नहीं तो इसको डायरेक्ट चौबीस ही ले लो ना। वी और पी बारह और आठ चौबीस, ये दो और ये तीन, ठीक है। Due to work pressure they decide to work on the assignment alternate basis. Praveen पहले शुरू करेगा, यानी कि पी पहले शुरू करेगा, तो कितने दिन में काम हो जाएगा, यानी तीन और दो पाँच यूनिट काम होता है दो दिन में, तो पाँच चौका बीस और ये चार, बीस यूनिट काम हो जाएगा आठ दिन में। उसके बाद में फिर उसके बाद में प्रवीण करेगा एक दिन काम, तो तेईस यूनिट काम हो गया नौ दिन में। अब एक यूनिट काम करना है विजय को, विजय एक दिन में दो यूनिट करता है तो एक यूनिट आधे दिन में कर देगा, तो नाइन पॉइंट फाइव डेज़ हो गए। तो फिफ्थ क्वेश्चन का आंसर आ गया ऑप्शन नंबर वन नाइन पॉइंट फाइव। अगला क्वेश्चन है शॉपकीपर सेल्स आर्टिकल्स, एक आर्टिकल को यहाँ पे उसका कॉस्ट प्राइस है, उसको सत्ताईस बटे दो परसेंट पे बेचता और ग्यारह परसेंट पे, इस लॉस पे बेचता, और इसके बीच में उसको फ़ायदा कितना हो गया, यहाँ से यहाँ में परसेंटेज में तो ये ऐसे गया और बारह सौ चौहत्तर है ये, यानी सत्ताईस बटे दो परसेंट लॉस में बेचता था, ग्यारह परसेंट फ़ायदे में बेचता है तो उसको बारह सौ चौहत्तर रुपये का फ़र्क पड़ता है। तो what is the cost price of the article, तो ये हो गया ग्यारह प्लस सत्ताईस बटे दो, यानी सत्ताईस प्लस बाईस बटे दो, यानी उनचास बटे दो परसेंट की वैल्यू है ये, तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी सिक्स्थ में ऑप्शन नंबर फोर पाँच हज़ार दो सौ। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, ये कहता है कि इसको सिंप्लीफाई करो, तो a minus one by a cube, इसको जब हम सिंप्लीफाई करेंगे तो हो जाएगा a cube minus one by a cube minus three into a minus one by a और ये ब्रैकेट में वन प्लस ये वाला हिस्सा जोड़ो इसमें, ये कैंसिल हो गया, बच गया गया a cube minus one by a cube, तो सेवेंथ के अंदर बच गया option number three. Question number eight है import during दो हज़ार सत्रह अठारह is how many times the import during सोलह सत्रह। सोलह सत्रह में इंपोर्ट कितना है बारह सौ, सत्रह अठारह में कितना है सोलह सौ, तो सोलह सौ बटे बारह सौ करना है, चार और तीन कितना हो गया one point three three percent, sorry one point three three times.
तो एट्थ के अंदर आ गया ऑप्शन नंबर वन, one point three three times. अगला क्वेश्चन है, बीस परसेंट का डिस्काउंट मिलता है दो बुक खरीदने पे, पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट मिलता है दो से ज़्यादा बुक खरीदने पे, दस परसेंट का डिस्काउंट मिलता है जो एक किताब खरीदते हैं, पाँच परसेंट का डिस्काउंट मिलता है जो स्टूडेंट है। तो सोहन जो कि एक स्टूडेंट है, एक किताब खरीद रहा है, तो उसको टोटल डिस्काउंट कितना मिलेगा, दस परसेंट का और पाँच परसेंट का, और पाँच सौ तेरह में दे दिया, यानी पाँच सौ तेरह जो उसको पड़ी वो मार्क प्राइस का कितना था, पहले तो नौ बटे दस, दस परसेंट का डिस्काउंट, फिर इस पर एडिशनल डिस्काउंट पाँच परसेंट का, यानी उन्नीस बटे बीस। ठीक है, ये सब बकवास है, ये बीस परसेंट, ये पच्चीस परसेंट, ये सब ऐसे ही लिखा है, इसका कोई यूज़ नहीं है। तो मार्क प्राइस कितना आ गया यहाँ से, नौ से काटा तो ये नौ पंजे पैंतालीस और नौ सात तिरसठ, तीन तीन दूनी छः, मार्क प्राइस छः सौ रुपये आ गया। नाइन्थ का आ गया ऑप्शन नंबर टू, छः सौ। अगला क्वेश्चन है, एक्स वाई जेड एक ट्रायंगल है, पी उसका इंसेंटर है, एक्स वाई जेड पी एक इंसेंटर है, एक्स वाई जेड ये पचास है, तो एक्स पी जेड पूछा है, तो अपने पास इंसेंटर का जो एंगल होता है एक्स पी जेड वो होता है एक सौ अस्सी minus X plus Z by two, ये पचास है तो एक्स प्लस जेड कितना हो गया एक सौ तीस, एक सौ अस्सी माइनस एक सौ तीस बटे दो, तो एक सौ अस्सी माइनस पैंसठ हो गया, यानी कि हो गया एक सौ पंद्रह। ठीक है, तो एक सौ पंद्रह इसका आंसर आ गया। ये इन सेंटर का एंगल हो जो होता है वो होता है in centre angle X is one eighty minus A plus B by two, उस वाले फॉर्मूले से हुआ है। टेंथ के अंदर आ गया ऑप्शन नंबर फोर, एक सौ पंद्रह। इलेवेंथ है, इलेवेंथ क्वेश्चन है, twenty percent of the inhabitants of village have died of malaria, a panic set during which thirty percent of the remaining inhabitants left the village. Consider the the population was reduced to बारह सौ, what was the inhabitants initially. ठीक है, बारह हज़ार हो गई। अब ये इनिशियल की कितनी है, बीस परसेंट तो चले गए, तो चार बटे पाँच है। ठीक है, और तीस परसेंट रिमेनिंग के यानी सात बटे दस रह गई अभी, तो चार ती बारह। ठीक है, और x की वैल्यू अब आ जाएगी तीन हज़ार इंटू पचास बटे सात, जो इंटीग्रल वैल्यू होगी उसकी वो आएगी इलेवेंथ के अंदर ऑप्शन नंबर थ्री, इक्कीस हज़ार चार सौ अट्ठाईस।
अगला क्वेश्चन है जे वन जे टू का रेशियो बताना है। जे वन क्या है, total expenditure of company L in पाँच साल। एल का कितना हो गया, जीरो पाँच दो तीन तीन छः चार दस और ग्यारह, ये कितना हो गया जीरो पाँच पाँच दस पाँच तीन पंद्रह पाँच तीन आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, एक सौ पंद्रह और एक सौ पैंतीस, ये कितना तेईस, ये कितना सत्ताईस, तो तेईस इस टू सत्ताईस हो गया जे वन जे टू का रेशियो। ट्वेल्थ के अंदर आ गया ऑप्शन नंबर फोर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, के की वैल्यू अगर लेस देन ज़ीरो है और जब के प्लस वन बाई के यहाँ से क्या है माइनस टू, यहाँ से तो के की वैल्यू कितनी आ गई माइनस वन, केवल माइनस वन इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। तो माइनस वन की पावर टेन प्लस वन की पावर इलेवन माइनस वन की पावर इलेवन, तो कितना हो गया माइनस वन की पावर टेन तो वन हो गया और ये माइनस वन तो ये जीरो आ गया। तो थर्टीन के अंदर आ गया option number three zero. Question number fourteen है A B C similar to D E F, दो गुना ए बी का डी ई है, बी सी की वैल्यू आठ है तो ई एफ की वैल्यू कितनी हो जाएगी, इसकी साइड्स इसके दो गुना है, तो जब बी सी की वैल्यू आठ है तो डी ई की वैल्यू कितनी हो जाएगी सोलह, आठ का डबल यहाँ से, तो फोर्टीन का आ गया option number one sixteen centimetre. अगला question fifteen, perimeter of square is एक सौ चौबीस, तो एक साइड कितनी हो गई इकतीस, एरिया को कितना हो जाएगा इकतीस का स्क्वायर नौ सौ इकसठ। फिफ्टीन का आ गया option number one nine sixty one metre square. अगला क्वेश्चन है एम की वैल्यू, साइन थीटा की वैल्यू निकालनी है, वन प्लस साइन थीटा दे रखा है mcosθ, इसको कैसे लिख सकते हैं हम, sec theta plus tan theta is equal to m, cos theta को उधर ले गए तो हमें पता है sec theta minus tan theta one by m होता है। जब sec theta plus tan theta m होता है तो sec theta minus one by tan theta one by m होता है। अब इन दोनों को आप ऐड कर लो, ऐड कर लोगे तो टू सेक थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी m plus one by m, cos theta की वैल्यू सॉरी तो टू सेक थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी m square plus one by m, ठीक है। इससे कॉस थीटा की वैल्यू कितनी जाएगी उधर two cos one by two cos theta की value m upon m square plus one, cos theta की वैल्यू कितनी हो जाएगी two m upon m square plus one, ये कॉस थीटा की वैल्यू आ गई। तो साइन थीटा की वैल्यू क्या आ जाएगी under root one minus two m m square plus one का स्क्वायर, ये कितनी हो गई एम स्क्वायर प्लस वन का square minus Four m upon m square plus one का स्क्वायर का अंडर रूट। ये आ गया अपना एम स्क्वायर माइनस वन और एम स्क्वायर प्लस वन, जो कि सेवन सिक्सटीन क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर टू, ये आ गया। अब है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। अड़तालीस किलोमीटर जाने और आने में चौदह घंटे लगते हैं। If we can row four kilometre with the stream in the same time as three kilometre, time same है, तो डिस्टेंस का रेशियो है four is to three down stream और अप स्ट्रीम का, तो स्पीड का रेशियो भी फोर इज टू थ्री हो गया, ठीक है। अब अड़तालीस और अड़तालीस, अड़तालीस गुणा दो ये जाना है और चौदह घंटे में आ जाते हैं, ये फोर्टीन आवर्स। स्पीड कितनी है, चार प्लस तीन सेवन एक्स, तो एक्स की एक वैल्यू कितनी हो गई, आ, ये है अपना सात, है ना, एक्स की वैल्यू आ जाएगी सेवनटीन क्वेश्चन में। इसको फिर से देखो, फोर्टी एट किलोमीटर जा रहा है, फोर्टी एट किलोमीटर आ रहा है चौदह घंटे में, टाइम सेम है, तो डिस्टेंस का ratio four is to three है डाउन स्ट्रीम और अप स्ट्रीम में, ठीक है। तो स्पीड का रेशियो भी यही हो जाएगा फोर इज टू थ्री, यानी कि फोर्टी एट किलोमीटर गया है डाउन स्ट्रीम से, फोर यूनिट स्पीड है ये, प्लस फोर्टी एट यूनिट आया है, थ्री यूनिट स्पीड है ये, यहाँ यूनिट है कुछ, ये फोर्टीन के इक्वल है, है ना। तो फोर्टी एट कॉमन ले लो, यहाँ आ जाएगा सेवन यूनिट और ये ट्वेल्व यूनिट स्क्वायर फोर्टीन, यानी कि एक यूनिट की वैल्यू दो आ गई, ठीक है। तो अब हमें स्पीड ऑफ स्ट्रीम पूछी है, तो स्पीड ऑफ स्ट्रीम होती है डाउन स्ट्रीम में क्या होती है, बोट प्लस वाटर, ये down stream, boat minus water ये अप स्ट्रीम। दो यूनिट के हिसाब से बोट प्लस ये कितनी है, आठ, चार है, एक यूनिट की वैल्यू दो है, ये तीन है, एक यूनिट की वैल्यू दो है, तो two water is equal to two, तो वाटर की हो जाएगी वन। तो स्पीड ऑफ स्ट्रीम कितनी आ गई, वन किलोमीटर पर आवर। अगला क्वेश्चन है, Find the least number exactly divisible by नौ, चौबीस और छत्तीस। नौ, चौबीस, छत्तीस पूछा है तो नौ नहीं हो सकता, चौबीस नहीं हो सकता, ठीक है, छत्तीस भी नहीं हो सकता, बयान बेहतर ही है। नौ, चौबीस, छत्तीस से कैसे डिविजिबल होगा? ट्वेंटी फोर थर्टी सिक्स से कैसे डिविजिबल होगा? या तो थर्टी सिक्स या seventy two, thirty six twenty four से डिविजिबल नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है x plus one by x की वैल्यू टू है, इसका मतलब सीधा सीधा एक्स की वैल्यू वन है। एक ही इक्वेशन है, एक ही वैल्यू है जो इसको सेटिस्फाई करती है, वो है एक्स इक्वल टू वन। तो x cube plus one by x cube क्या हो जाएगा, वन। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, average number of car sold by company B F and H are सौ। बी एफ एंड एच यानी बारह और आठ बीस और दस तीस, तीस बटे तीन टेन परसेंट, टेन परसेंट दस हज़ार का सौ होता है, ये बिल्कुल सही है। Ratio of number of car sold by A यानी twenty percent to the number of car sold by E, E कितना है सोलह percent. A is to E का रेशियो फाइव इज टू फोर है, ना कि चार इज टू पाँच, यानी कि ये स्टेटमेंट गलत है। तो ट्वेंटी के अंदर आ गया, ट्वेंटी के अंदर आ गया ऑप्शन नंबर फोर, ट्वेंटी के अंदर आ गया ऑप्शन नंबर वन। कैसे, एक मिनट देख लें। Average number of car sold by company B F and H, B F and H, बारह और आठ बीस और दस तीस, तीस परसेंट का एवरेज कितना हो गया टेन परसेंट। तो टेन परसेंट कितना होता है, दस हज़ार का टेन परसेंट कितना हो गया, एक हज़ार होता है, सौ नहीं होता, सॉरी ये गलत है, यानी कि दोनों गलत। अब इक्कीस है, the sum sum is deposited in a bank which gives simple interest, sum becomes one point two five times in three years. एक पॉइंट दो पाँच हो गया तीन साल में, यानी कि एक पर जीरो पॉइंट टू फाइव का इंटरेस्ट मिलके वन पॉइंट टू फाइव हो गया तीन साल में, यानी कि जीरो पॉइंट टू फाइव इसको इंटरेस्ट मिला तीन साल में, ठीक है। एक पे आर इंटू तीन, यानी कि रेट कितनी आ गई पच्चीस बटे तीन, ठीक है। अब सात साल के लिए उसको कितना पैसा डिपॉजिट करे कि सात साल बाद में सात लाख साठ हज़ार हो जाए, ठीक है।
तो सात लाख साठ हज़ार तो हमारे पास अमाउंट है जो कि होता है प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट। ये इक्वल्स यानी कि ऐसे देख लो इसको, सात लाख साठ हज़ार इज इक्वल टू प्रिंसिपल यानी कि पहले जो था एक्स प्लस एक्स पे इस रेट पे सात साल का ब्याज और लगेगा, सात साल का ब्याज। जब इसको हम सॉल्व करेंगे, यहाँ परसेंटेज है, तो एक्स की वैल्यू जो आएगी वो आएगी चार लाख अस्सी हज़ार। इस वाले को सॉल्व करके देखो। अगला क्वेश्चन है, circle is inscribed in triangle having side this this and this. ये वाला अच्छा क्वेश्चन है। ये एक सर्किल ट्रायंगल के अंदर है, पहले ट्रायंगल बनाओ, उसके अंदर एक सर्किल बनाओ, ये ए, ये बी, ये सी, यहाँ पे डी, यहाँ पे ई और यहाँ पे एफ। ए डी पूछा है हमसे। ये वाला हिस्सा कितना है, ये देखो कॉमन प्लेस से दो टेंजेंट जा रही है सर्किल पे, तो ये दोनों बराबर होगी, तो ये एक्स होगी तो ये एक्स होगी, इसी तरह ये वाई होगी तो ये वाई होगी, ये जेड होगी तो ये जेड होगी। तो यहाँ से एक्स प्लस वाई कितना है अपने पास, एक्स प्लस वाई कितना है ए बी, ए बी कितना है सोलह, वाई प्लस जेड कितना है बी सी, बी सी कितना है बीस, और जेड प्लस एक्स कितना है ए सी जो कि कितना है चौबीस। तो यहाँ से जोड़ेंगे तो यहाँ से x plus y plus z कितना आ जाएगा, आठ और दस अट्ठारह, अट्ठारह और बारह तीस आ जाएगा, ठीक है। और एक्स हमें निकालना है तो वाई प्लस जेड बीस यहाँ से पुट कर दो, एक्स प्लस बीस बराबर तीस, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी दस सेंटीमीटर। तो ट्वेंटी टू के अंदर आ गया ऑप्शन नंबर टू टेन सेंटीमीटर। अगला क्वेश्चन है, ये तो रेशियो का सिंपल क्वेश्चन है, चौदह बटे तीस बराबर सात बाई एक्स, सात दूनी एक्स की वैल्यू पंद्रह आ गई। ट्वेंटी फोर क्वेश्चन है, ये ये डेटा देख के हमें एक चीज़ बतानी है। तो डेटा देख के जब वेट बढ़ रहा है तो हाइट भी बढ़ रही है, तो वेट बढ़ रहा है तो हाइट बढ़ रही है। ट्वेंटी फोर में ऑप्शन नंबर टू। अगला है हाउ मेनी नंबर्स फ्रॉम एक से चार सौ तीस आर डिविजिबल बाई सात और ग्यारह बोथ। जो सात और ग्यारह से डिविजिबल होंगे वो सेवेंटी सेवन या सेवेंटी सेवन के मल्टीपल्स होंगे। तो ऐसे कितने मल्टीपल है सतहत्तर के, पाँच से करके देखो, सात पंजे पैंतीस, थ्री एटी फाइव। अगला कितना है चार सौ बासठ, ये तो ज़्यादा हो गया, यानी सतहत्तर के पहले पाँच मल्टीपल ही ऐसे हैं जो दोनों से डिविजिबल हो गए। तो इसका आंसर आ गया ट्वेंटी फाइव का ऑप्शन नंबर फोर फाइव। तो इसी के साथ सात तारीख की सेकंड शिफ्ट भी अब हमारी कंप्लीट हो चुकी है। Thank you so much.